जब बच्चे की बढ़त कम होती है, यानि वाजवी पेक्षा जितना एक्सपेक्टेड है, उसे वजन कम दिख रहा है या बच्चे की बढ़त अतनी नहीं हुए तो हम क्या कर सकते हैं? ऐसा नहीं कहा जा सकते हैं कि अगर हम कुछ खाद्य परदार्त दें तो उसे पक्का बच्चे का वजन बढ़ जाएगा, पर सबसे ज़रूरी है कि हम कारण ढूने कि क्यों बच्चे का वजन कम है, जैसे कि अगर हाई ब्लेट प्रेशर है, यानि प्रेगनेंसी में अगर जादा है, तो उसके कारण भी बच्चे को IUGR हो सकता है, तो डाइबिटीज को कंट्रोल करना ज़रूरी है, अगर कोई infections के कारण है, तो infection को treat किया जाना चाहिए, अगर genetic disorders यानि SLE वगेर की कारण अगर IUGR हो रहा है, तो वो कारण को भी हमको treat करना पड़ेगा, तब ही जाक सभी एक जैसे ही कम है, तो इसको हम symmetrical IUGR कहते है, तो इसके कारण ऐसे होता है कि गर मा और पिता दोनों ही छोटे हैं, तो इसके कारण बच्चा भी constitutionally small हो सकता है, उसको हम symmetrical IUGR कहते हैं, लेकिन अगर asymmetrical IUGR है, मतलब बच्चे के बाकि सब शरीर के अंग ठीक से बढ़ रहा है, सिर्फ बच्चे का पेट ही 80% लोगों में, 80% बच्चों में कम है, तो इसे हम asymmetrical IUGR कहते हैं, और उसको ये सब treatment यानि इको स्प्रिन की गोलियां, जिससे बच्चे को खुन पुरोटा बढ़ता है, मांडी पे लगने वाले injection, जिसको हम low molecular rate heparin कहते हैं, वो हम लगा सकते हैं ताकि बच्चे का फुन पुरोटा बढ़े, infection control होने की, BP कम होने की ये सब गोलियां दे सकते हैं, तो इससे बच्चे का वजन बढ़ता है, और बच्चे की growth age की हिसाब सकती है